हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कुछ इस प्रकार से स्टेटस वीडियो बनाने वाले हैं, जैसा कि आप वीडियो के स्टार्टिंग में देख चुके हो। तो फ्रेंड, इस प्रकार का वीडियो बनाना बहुत ही आसान है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप समझ पाएं। फ्रेंड, वीडियो बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है kinemaster. तो इसे आप प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, एडिटिंग के लिए अपने kinemaster एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं।
तो फ्रेंड हम अपने kinemaster एप्लीकेशन में आ गए हैं। अब यहाँ से आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको 3.4 का रेशियो सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड यहाँ पर हम सबसे पहले अपने बैकग्राउंड इमेज को ऐड करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में इमेज वाले सेक्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको ब्लैक कलर के इमेज का सिलेक्शन कर लेना है। उसके बाद यहाँ इसकी इसकी ड्यूरेशन को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, जितने सेकंड का आप रखना चाहते हो उतने सेकंड यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को रख सकते हो। उसके बाद यहाँ से हम बैक आएंगे और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है और यहाँ पर हमें क्लिक करके इसकी स्क्रीन को फुल स्क्रीन में कर लेना है। अब फ्रेंड इसमें अपना फोटो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पर आप चाहो तो अपना फ़ोटो भी ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि मैं यहाँ पर जितने भी फोटोज़ और वीडियोज़ का यूज़ करूंगा उनका सबका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ से हमने अपने फ़ोटो को ऐड कर लिया है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को हमें कुछ इस प्रकार से जूम कर लेना है। देख सकते हो फ्रेंड, कुछ इस प्रकार से आपको जूम करना है और इसे आपको सेंटर में सेट करना है। थोड़ा सा अगल बगल में आपका ब्लैक स्क्रीन दिखना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर इसकी ड्यूरेशन को खींचकर हमें वीडियो के एंड तक कर लेनी है। करने के बाद यहाँ पर हमें आ जाना है क्रॉपिंग में। क्रॉपिंग में आने के बाद यहाँ पर इसकी मैश को इनेबल कर देंगे और फैदर को यहाँ पर हमें थोड़ा सा बढ़ा देना है कुछ इस प्रकार से, देख सकते हो फ्रेंड। तो यहाँ पर आपको 35-40 के आसपास रख लेना है एंड यहाँ से हम बैक आएंगे और स्टार्टिंग पोजीशन पर आ जाना है। अब फ्रेंड इसमें अपना एक टेम्पलेट वीडियो ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे। लेयर में जाने के बाद यहाँ पर हमें जाना है मीडिया में और यहाँ से अपने टेम्पलेट को ऐड कर लेते हैं। टेम्पलेट ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे के साइड में आ जाना है। तो यहाँ पर हमें आ जाना है ब्लेंडिंग में। ब्लेंडिंग में आने के बाद यहाँ पर इसे हमें स्क्रीन कर देना है एंड यहाँ से हम बैक आएंगे तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा और ऊपर के साइड में आना है। तो यहाँ पर हमें आ जाना है स्प्लिट स्क्रीन में एंड सेकंड वाले बॉक्स पर क्लिक करके यहाँ पर हमें इसे फुल स्क्रीन में कर लेना है। उसके बाद यहाँ से हम बैक आ जाएंगे। तो फ्रेंड हमारा वीडियो बनकर तैयार हो चुका है। अब इसमें सॉन्ग ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पर आपको ऑडियो वाले सेक्शन पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको सॉन्ग पर क्लिक करना है। तो आपके यहाँ पर जितने भी सॉन्ग होंगे वो ओपन होकर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप जिस सॉन्ग को ऐड करना चाहते हो उस सॉन्ग को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। तो फ्रेंड यहाँ पर हमने अपने सॉन्ग को ऐड कर लिया है। तो चलिए फ्रेंड आपको वीडियो को थोड़ा सा प्ले कर कर दिखाते हैं। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा वीडियो कुछ इस प्रकार से बनकर तैयार हुआ है। अब इसे अपने फ़ोन में सेव करने के लिए यहाँ पर आपको ऊपर के साइड में सेरो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्वालिटी अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो और सेव एज वीडियो पर क्लिक कर देना और आपका वीडियो सेव होना स्टार्ट हो जाएगा।